नमस्कार दोस्तों, आज मैं फिर हाजिर हूँ एक और सुंदर सी औषधि के साथ। ये जो आप देख रहे हैं ना, ये भारतवर्ष में बरसात के मौसमों में सड़कों के किनारे पर बेकार पड़ी भूमि पर ये अपने आप ही उग जाती है और ये अपने आप में एक चमत्कारी जड़ी बूटी है। दोस्तों, ये आसपास स्वतः उगने वाली ये औषधि, आप इसको बेकार मत समझिएगा, इसको ध्यान से देखिए, क्योंकि ये अनेक बीमारियों की रामबाण दवा है। और इस औषधि के प्रयोग बताने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, उसके बाद बेल आइकन को दबा लें और ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लें, ताकि मैं जो वीडियो डालूं उसकी जानकारी आप तक पहुंच सके। दोस्तों, इसके ये फूल देखिए आप, ये जो फूल हैं इसकी एक कहावत है, ये फूल बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध होते हैं और इनके फूलों से रतौंधी दूर हो जाती है। रतौंधी को दूर करने के लिए आप इन फूलों के सरस को थोड़ा सा एक बूंद अपनी आंखों में डालेंगे तो रतौंधी का रोग गायब हो जाएगा। दोस्तों, ये इसकी फली है, फली काफ़ी लंबी होती है और इस फली को जब ये फली पक जाएगी तो अगर इसको आप तोड़ेंगे तो उसमें पर्याप्त मात्रा में बीज निकलते हैं। मैं भी तोड़ के दिखा रहा हूँ इस फली को, इसके बीजों से मैं आपको परिचय करा दूँ। अगर इन बीजों को आप इकट्ठा कर लें और एकत्रित करके अगर आप चूर्ण बना करके और उसमें तुलसी की पत्तियां मिला करके सेवन करते हैं तो पुरानी से पुरानी कब्जियत की बीमारी दूर हो जाती है, क्योंकि ये विरेचन है। इसके बीजों में विरेचक का गुण पाया जाता है जो आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को दूर करता है, जो गड़बड़ हो गया है आपका पाचन तंत्र उसको मजबूत करता है, साथ ही साथ ये पाखाना ठीक से लाता है। दोस्तों, इसमें जहर को दूर करने की रामबाण जो गुण पाया जाता है। बिच्छू कैसी भी जहरीले से जहरीली बिच्छू काट ले, उसमें आप इसकी पत्तियों को उस स्थान पर रगड़ दीजिए तो तत्काल ही बिच्छू का जहर दूर हो जाता है। ये सर्पदंश में इस बूटी के जड़ का प्रयोग किया जाता है। आप 10 से 15 एम एल इस जड़ी के स्वरस को, जो इस जड़ी बूटी की जो जड़ होती है उसके स्वरस को पिला दें सर्पदंश के रोगी को, और उसके ऊपर इसकी पत्तियां का जो पेस्ट है या जड़ी का जो लेप है वो लगा दें तो कोबरा का जहर भी इससे दूर होता है। पहले प्रारंभिक अवस्था में जो है ट्रीटमेंट इसका कर सकते हैं, लेकिन आप डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। दोस्तों, ये बहुत ही ज़्यादा औषधि गुणों से भरपूर है। समय समय पर मैं इसके और भी गुण लेके हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।